गुड मॉर्निंग बच्चों, आज मैं आपको आओ Tense सीखे में प्रेजेंट परफेक्ट Tense का पॉजिटिव सेंटेंस सिखाने जा रही हूँ। इसके पहले के जो भी पार्ट थे वो मैंने पहले के वीडियो में डाल दिया, आप वहाँ जाकर देख लेना। उसमें मैंने आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस Tense के सारे पार्ट कराए हैं। अब इसमें सबसे पहले तो देखो रूल क्या होता है। जैसे कोई सेंटेंस है, उसमें लास्ट में है लिया है, दिया है, किया है, चुका है, चुके हैं या चुकी है। मतलब ये समझ लो परफेक्ट का मतलब होता है कोई काम हम पूरी तरह कर चुके हैं ना। और प्रेजेंट का मीन्स क्या होता है? प्रेजेंट का मीन्स होता है इस टाइम, है ना। तो हमने प्रेजेंट में हम कोई काम कर चुके हैं, उसको बोलते हैं प्रेजेंट परफेक्ट Tense। हिंदी में पहचान होती है बस यही लिया है, दिया है, किया है, चुका है, चुके हैं, चुकी है, ठीक। अब सबसे पहले सेंटेंस देख लो, क्या क्या रूल होते हैं, मैं आपको सेंटेंस से समझाती जा रही हूँ। लिखा है तुमने एक निबंध लिखा है। अब इसमें देखो तुमने, है ना, इसमें रूल क्या लगता है, इसमें हमेशा वर्ब की, जब भी ऐसा आपको सेंटेंस दिखे कि लिया है, दिया है, किया है, चुका, चुके, चुकी, है ना, तो समझ लो वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा दो और हैव और हैज़ लगा दो, है ना। है है तब इसका मतलब प्रेजेंट का है, तो have has लगा दो, बस कुछ नहीं करना है। सबसे आसान देखो क्या, तुमने की इंग्लिश हो गई यू। अब यू क्या करा, यू के साथ यू ज़्यादा होता है तो यू के साथ हमने हैव लगा दिया। You have verb की थर्ड फॉर्म लगा दो। वर्ब क्या है, उसने लिखा है ना, तो लिखे की थर्ड फॉर्म होती है रिटर्न। बच्चों फॉर्म जरूर याद कर लेना, फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म, क्योंकि परफेक्ट में आपको थर्ड फॉर्म की जरूरत पड़ेगी। इसके बाद जब मैं पास्ट कराऊंगी तो उसमें सेकंड फॉर्म की जरूरत पड़ेगी, है ना। फॉर्म्स आप जरूर याद कर लेना। तो क्या हो गया देखो, you have written. अब उसने क्या लिखा, एक निबंध। निबंध को बोलते हैं एसे। अब एसे में हमने एन क्यों लगाया, क्योंकि एसे देखो ई से स्टार्ट होता है ना, और ई मतलब vowel, A E I O U, तो जिसमें भी वॉवेल होता है उसमें एन यूज होता है। बस सेंटेंस बन गया you have written an essay. Next देखो, उसने मंदिर का दरवाज़ा बंद कर दिया है। लास्ट का सेंटेंस सबसे पहले आप देख लो कि दिया है, है ना, दिया है, है मतलब प्रेजेंट हो गया और दिया मतलब परफेक्ट हो गया, यानी प्रेजेंट परफेक्ट है। रूल बस वही देख लो, उसने यानी लड़का हो गया, तो ही, अब ही के साथ हमेशा हैज लगता है, ज़्यादा के साथ हैव, कम के साथ हैज, और वर्ब की third form he has closed, क्या बंद कर लिया, क्लोज्ड the door, है ना। देखो हमेशा Tense पहले शुरुआत का, उसके बाद उल्टा चलता है। देखो he has बंद कर लिया यानी क्लोज्ड, क्या बंद कर लिया, the door, कहाँ का, मंदिर का, यानी ऑफ the temple.
नेक्स्ट देखो, पूनम अपने घर चली गई। लड़की है ना, लड़की है तो मैं लड़की अकेली हुई तो लड़की का नाम लिख दिया पूनम। अब लड़की अकेली है तो हैज़ लगा दो। चले जाने की इंग्लिश होती है गो और थर्ड फॉर्म हो गई गो, वेंट और गॉन, यानी गॉन थर्ड फॉर्म हो गई। तो पूनम हैज़ गॉन, कहाँ चली गई? अपने घर, है ना। पूनम हैज़ गॉन होम। अब मैंने अपनी घड़ी, यहाँ आप टू भी यूज़ कर सकते हो। मैंने अपनी घड़ी बेच दी है, देखो दी है, बेच चुका है वो, काम कर चुका है वो, है ना। मैंने एक इंग्लिश होती है आई, आई के साथ हमेशा हैव लगा दो, है ना, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा दो बस। बेचने की इंग्लिश होती है सेल और थर्ड, थर्ड फॉर्म हो गई sold. I have sold my watch. Next sentence देखो, उस लड़की ने तीन कॉपियां खरीदी हैं। उस लड़की यानी देखो लड़की अगर आपके पास में है, यह लड़की होगी तो बोलेंगे this girl. लड़की दूर है, उस लड़की है ना दूर बैठी है तो that girl हो गया, that girl. अब लड़की अकेली है तो हैज़। खरीदने की इंग्लिश होती है बाय, अब थर्ड फॉर्म हो गई बॉट, है ना। That girl has bought, कितनी खरीदी उसने? तीन कॉपियाँ, यानी कॉपियों को बोलते हैं नोटबुक, तो थ्री नोटबुक हो गई है ना। बच्चों कम से कम हर बच्चा मेरे वीडियो को तीन तीन मोबाइल से ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, जिससे मुझे ये पता चले कि आ, आप लोगों को मेरा चैनल पढ़ाने का तरीका कैसा लग रहा है, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना, जैसे मुझे एक मोटिवेशन मिलता रहे कि मुझे आपको सिखाना ही है। और मैं इसी चैनल पर आपको क्लास टेंथ नगीन प्रकाशन की मैथ्स का भी वीडियो डालती हूँ, वो भी जाकर बेटा देख लेना, है ना। और समझाने का तरीका अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। अब नेक्स्ट है देखो, तुम खाना खा चुके हो। तुम की इंग्लिश होती है यू, यू के साथ हैव लगता है, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा दो, you have eaten food. मैंने एक पाठ पढ़ लिया है, लास्ट का सेंटेंस आप देखो, है, है तो प्रेजेंट है, लिया है तो परफेक्ट हो गया। मैंने की इंग्लिश हो गई आई, I have, लिया की इंग्लिश पढ़ लिया है, यानी रीड क्या पढ़ लिया है, एक पाठ यानी आ लेसन, बस बन गया सेंटेंस। उन्होंने खिड़की, बहुत आसान होता है लेकिन आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपके बोर्ड एग्ज़ाम में टेंथ इसकी ट्रांसलेशन ज़रूर आता है और आपको इसलिए Tense समझना बहुत ज़रूरी है। Tense आप समझ लोगे तो आप कुछ भी चीज़ें अपने आप हिंदी में बना के उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके भी लिख सकते हो, है ना। उन्होंने खिड़कियाँ खोल दी हैं, देखो दी हैं, खोल चुका है वो इस टाइम। उन्होंने की इंग्लिश हो गई दे, है ना, उन्होंने मतलब ज़्यादा हो गई, दे के साथ have, they have open the window. Next देखो, हमने अपना काम पूरा कर लिया है, भाई वो काम पूरा कर चुका है। हमने की इंग्लिश होती है वी, we have पूरा करने की इंग्लिश होती है फिनिश और third form finished our work, है ना। फिर अगला देखो, उत्कर्ष ने शेर को मार दिया है।
लड़का है ना, लड़के के साथ अब एक लड़का है तो हैज़, उत्कर्ष हैज़ मार दिया है, मतलब मारने की इंग्लिश होती है किल, और यहाँ सेकंड थर्ड फॉर्म हो गई तो किल्ड हो गई। किसको मार दिया? The lion. फिर शेर ने एक खरगोश को पकड़ लिया है। शेर यानी लॉयन अब अकेला है तो लॉयन हैज़ पकड़ने की इंग्लिश होती है कॉट, है ना। लॉयन हैज़ कॉट किसको पकड़ लिया? एक खरगोश को। हमेशा पहला और उसके बाद इधर से उल्टा चलते चलो। मुकेश ने सुरेश को पीट दिया है, पीट चुका है वो, है ना, पीट दिया है, लास्ट में दिया है, चुका है, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट हो गया। सेम वही रूल देखो, मुकेश हैज़ बीटन सुरेश। कुत्ते ने उस लड़की को काट लिया है, the dog, कुत्ता हो गया ना, अकेला है तो हैज़ बीटन, किसको काट लिया है? उस लड़की को, that girl को। जितेंद्र ने एक टीवी खरीद ली है, Jitendra has bought a TV. कुछ भी बना सकते हो, जितेंद्र ने एक कार खरीद ली है, Jitendra has bought a car, है ना, कुछ भी बना सकते हो। देखो हम दौड़ चुके हैं, हम की इंग्लिश होती है वी, वी के साथ have use होता है। अब इसमें ऑब्जेक्ट नहीं है तो हमने खाली रन लगा दिया, यानी we have run, हम दौड़ चुके हैं। तुमने मेरी घड़ी खो दी है, खो चुका है अब वो, तो क्या बनेगा? You have lost my watch, है ना, मेरी घड़ी खो दी है। अब उसने अपना काम समाप्त कर, समाप्त कर लिया है। अब को लास्ट में रख दो, अब का मीन्स होता है नाउ, अब को पहले नहीं लिखेंगे। उसने यानी लड़का है ना, तो ही के साथ हैज, he has, खत्म समाप्त करने का मतलब फिनिश्ड his work. अब, अब की इंग्लिश लगा दो नाउ। राधा एक गीत गा चुकी है, है ना, राधा एक लड़की है तो राधा के साथ हैज, एक के साथ हैज, ज़्यादा के साथ have, you के साथ भी हैव लगता है, आई के साथ भी हैव लगता है, वी के साथ भी हैव लगता है। क्या बनेगा? राधा एक गीत गा चुकी है, राधा हैज, अब वर्ब गाने की संग थर्ड फॉर्म होती है, फर्स्ट फॉर्म होती है सिंग, है ना, थर्ड फॉर्म होती है संग। राधा हैज संग, क्या गा चुकी है? एक गाना। Radha has sung a song. बच्चों चाहे स्क्रीनशॉट निकाल लेना, इसकी एक Tense की आप एक कॉपी बना लो जिसमें सारे Tense को इसका स्क्रीनशॉट निकाल निकाल के सारे Tense को नोट कर लो, और चाहे कई बार देख लो जैसे समझ में आ जाए। कुछ भी चीज़ समझ में नहीं आती हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछना ज़रूर, मैं अगले वीडियो में उसको एक्सप्लेन कर दूंगी, है ना। और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना बेटा। बाय बच्चों।